उत्रा खंट के रोदुर प्रयाग में आने वाले मधमहेश्वर खाटी के उचाई वाले लाकों में मौसम के अनुकूल बरफबारी नहोने से बुरुआ भेटी के जंगल भीशन आग लगए जंगलों में भीशन आग लगने से वन संपदा को नुकसान पहुच रहा है और वने जीव जनतों के जीवन पर भी संकट के बादल मंडराने लगे हैं अगर समय रहते आग पर काबू नहीं पाया गया तो जंगलों में लगी आग विकराल रूप धारन कर सकती है जिससे बुरुआ भेटी के जंगलों के आग टिंगनरी होते हुए सोन परवत के अंचल में बसे सुर्मय मखमली बुग्यालों तक पहुच सकती है मदमहेश्वर घाटी के बुरुआ भेटी के जंगल सोंबार देर राच से भीशन आग की चपेट में आ गया है जंगलों में भीशन आग लगने से वनसंपता को नुकसान पहुच रहा है और वन्ने जीवों के जीवन पर संकट के बादल बंडराने लगे है जंवरी महीने में जंगलों में भीशन आग की चपेट में आने का मुख्य कारण जलवाईयू परिवर्तन के कारण मौसम के अनुकूल बर्फ बारी ना हो ना माना जा रहा है क्योंकि जन्वरी महीने में बर्फ बारिश से आज छादित रहने वाला भूभाग बर्फ विहीन होने से जंगलों में लगी आग भीशन रूप धारण कर चुकी है बुरुबा भेटी के जंगलों में लगी भीशन आग पर अगर समय रहते काबू नहीं पाया गया तो आग टिंगनरी होते वे सोन परवत की आचल में बसे सुर्मय माखमली बोग्यालों में पहुँच सकती है जिससे कुखणी, माखुनी जया, वेजया, केतकी, अतीश, कुटकी, रातों की रानी सैथ, दो दर्जन से ज्यादा प्रजाती की बेस कीमती जड़ी बूटियों को भारी नुकसान पहुँच सकता है